हेलो बच्चों, आज हम आपको पढ़ाएंगे class 4 की वर्कबुक, अ, उसका नाम है स्प्रिंग ग्रेड 1। ये देखिए लिखा हुआ है, वर्कबुक है और ये, अ, पार्ट 1 है और ये class 4 की बुक है। और इसका जो हम लोग आज डे करने जा रहे हैं वो है डे 32 और उसका नाम है वेकअप। और ये वेकअप का पार्ट 4 है और ये लास्ट है वेकअप का पार्ट। इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर आएगा, वो दूसरे नाम से होगा। आज से वेकअप फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आइए लास्ट पार्ट पढ़ते हैं कि इसमें क्या दिया हुआ है। तो बच्चों ये देखिए वेकअप का पार्ट 4 और ये देखिए क्या लिखा है। सबसे पहले day 32, read aloud the sentences given below. क्या लिखा? I play football. हमको क्या दिख रहा है? ये कोई बॉय है और इसके पास बॉल है, तो वो क्या कर रहा है? फुटबॉल खेल रहा है। तो क्या कहता है? आई, I play football, मैं फुटबॉल खेलता रहा हूँ नहीं होगा, जब प्लेइंग लिखा हो तब रहा हूँ होता है, ठीक है। केवल प्ले हो तो खेलता है या खेलता हूँ या खेलते हैं, ठीक है। वो तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम बता देते हैं। तो क्या हो जाएगा? मैं फुटबॉल खेलता हूँ। I eat food, ये कोई गर्ल है कुछ खा रही है तो क्या कहती है? I eat food, मैं खाना खाती हूँ। अब ये देखो बच्चे हैं और ये इनके सामने माइक लगा हुआ है, तो ये क्या कह रहे हैं? We sing a song, हम एक गाना गाते हैं। और ये क्या है? कोई बच्चा है, ये सार ले रहा है, तो ये क्या कह रहा है? You take a bath, तुम नहाते हो। नहा रहे नहीं, टेकिंग अ बाथ होता तो नहा रहे, और टेक अ बाथ तो नहाते, तुम नहाते हो। I read books, ये लड़की है और ये बुक क्या कर रही है? पढ़ रही है, तो क्या बोलती है? I read books, मैं किताबें पढ़ती हूँ। अब ये देखिए, write the words having similar sound from the poem. और ये वेकअप, वेकअप की बुक कहाँ है? तो ये देखिए हमको पोएम से सिमिलर वर्ड साउंड्स निकालने हैं। जैसे रेड, रेड का सिमिलर साउंड क्या निकला? ये देखिए, प्लीज वेकअप, एक minute, wake up wake up it's a lovely day, oh please get up. और हमको क्या रेड का निकालना है? And come and play, the birds are singing in the trees and you can hear the buzzing bees. Wake up wake up it's a lovely day, oh please get up and come and play, it's much too late to lie in a bed. ये क्या देखिए, बेड का मिला, रेड का मिला कि नहीं? और रेड का सिमिलर क्या हो जाएगा? बेड, ठीक है। बस फर्स्ट लेटर अलग हो, बस रेड का बेड, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। दूसरा है डियर। अब डियर का क्या हो जाएगा? बियर, ठीक है। क्या हो जाएगा?
ठीक, उसके बाद देखो सम, सम का हो जाएगा come, come and play and come and play. ये देखो कम आया कि नहीं, तो सम का हो जाएगा कम। हेट का हो जाएगा लेट, लेट ये देखो दिया हुआ है कि नहीं, it's too late, it's too late, ये देखो late, L A T E, तो हेट का लेट, ये हटा दो। तो ये इस प्रकार से ये बुक में सिमिलर वर्ड्स मिल गए पोएम से। अब ये देखिए, make sentence with the words given below, one has been done for you, तो एक करके दिया हुआ है। देखिए क्या लिखा है, प्ले, I play football, मैं फुटबॉल खेलता हूँ। You play football, तुम फुटबॉल खेलते हो। We play football, हम फुटबॉल खेलते हैं। तो मतलब एक वर्ब से यही तीनों सब्जेक्ट लगा के हमको लिखना है। तो आई ईट फूड, मैं खाना खाता हूँ। You eat food, तुम खाना खाते हो। We eat food, हम खाना खाते हैं। Sing, I sing a song, you sing a song, we sing a song. I read a book, you read a book, we read a book. ठीक है, हम हम किताब पढ़ते हैं, तुम किताब पढ़ते हो, मैं किताब पढ़ता हूँ, मैं किताब पढ़ता हूँ, तुम किताब पढ़ते हो, हम किताब पढ़ते हैं। मैं गाना गाता हूँ, तुम गाना गाते हो, हम गाना गाते हैं। मैं खाना खाता हूँ, तुम खाना खाते हो, हम खाना खाते हैं। मैं फुटबॉल खेलता हूँ, तुम फुटबॉल खेलते हो, हम फुटबॉल खेलते हैं। तो ये इस प्रकार से इसका लास्ट पार्ट भी हो जाता है कंप्लीट, और ये वेकअप का हो गया पूरा कंप्लीट। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, और उसका नाम है वन एंड मोर। तब तक के लिए धन्यवाद। Bye bye, bye bye, bye bye.